साम में idioms phrases से question आते हैं यहां पर question बना है देखिए use the following idioms in your own sentences so as to bring out their meaning clearly यह कह रहे हैं जो इनको क्या करिए इनको sentence में use करिए ताकि इनका एक है तो पहला है all in all तो all in all का मतलब होता है whole and all in all का मतलब होता है whole in soul यानि कि सर्वे सर्वा in all in our country यानि कि प्राइम मिनिश्टर परधान मंत्रे जी हमारे देश में क्या है मतलब सर्वे सर्वा है इसकी बात में दूसरा देखे अब बेड आप रोजेज तो अब होता है quite comfortable मतलब काफी ज्यादा आराम दायक जैसे अगर किसी को गुलाब का बेड बना दिया जाएगा तो तो आराम दायक रहेगा ही तो quite comfortable यानि कि फूलों की सेज पूस्ट अप डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इस नाट कॉइट ऑफ रोजेज यह करें कापद होता है जो डियाम होता है वो एक आराम दायक नहीं है वो पूलों की सेज नहीं है उसमें जैसे भागदोड बहुत ज़्यादा रहती है ना तो ही बताय जा रहा है अब all and sundry का मतलब होता है everyone without distinction all and sundry means क्या होगा everyone without distinction बिना किसी और यहां पर है अब देख सकते हैं example क्या दिया गया है he invited उसे invite संट्री टू दा मैरिज पार्टी मलब मैरिज पार्टी में इन्वाइट किया गया वो भी बिना किसी भेदभाव कि यह सारा कॉशन किसे न किसे एकजाम में पूछा गया है नेश्ट है आपका एन एपल आप डिसकार्ड मिन्स क्या होगा बच्छा तो देखे इसका मतलब होगा कॉज आप कॉइरल सोरी कॉज आप कॉइरल यानि की जगड़े की जड़ तो कस्मीर बेटविन इंडिया एंड पाकिस्तान कस्मीर जो है इंडिया और पाकिस्तान के बीच एक एपल आप डि है इसके बाद में नेश्ट आप देख सकते हैं पांच वाँ अब अब बोल्ड अब बोल्ड का मतलब होगा अने अब बोल्ड मिन्स क्या होगा अनेस्ट एंड फ्रेंग क्याने की मानदार एंड sentence means क्या he is always above board in his dealing with his customers के साथ deal करता है तब above board रहता है मतलब honest और जो है honest and frank रहता है एक बार बताओ पांच याद हो गया चलिए बताइए होगा whole and soul यानि कि सर्वे सर्वा all in all means क्या होगा whole के सर्वा इसके बाद में अब बे सर्वे सर्वा एक जंपल में यूज करेंगे तो दा प्राइम मिनिस्टर इज और कंट्री दूसरा आप बेड आफ रोजिज का मतलब होता है यानि कि फूलों की सेज था पोस्ट आफ डिस्टिक मजिस्टरेट इज नाट आप वाइट रोजिज का मतलब होता है तो all and sundry means होगा everyone without distinction यानि कि बिना ही इन्वाइटेड all and sundry तू दा महरीज पार्टी उसे महरीज पार्टी के लिए बिना कि या गया इसकी बाद में next है आपका an apple of discord means क्या होगा cause of quarrel यानि की जगड़े की जड़ तो कस्मीर is an apple of discord कस्मीर जो है इंडिया और पाकिस्तान के बीच apple of discord है जगड़े की जड़ है अब अब बोर्ड मिन्स होगा honest and friend क्यानि की मानदार तथा अस्वश his always above with his customers वो अपने customers के साथ deal करने में क्या है honest and friends send phrases है एक तरस मोहाबरा तो थोड़ा सक कठीन होता इसलिए इसका पांच-पांच करवाएंगी परड़े पांच मैंकल इसके बाद आगे फिर continue कर दूंगा कर दूंगा ओके किलियर एक बार जल्दी से जल्दी बता दीजिए all in all का मतलब सर्वे सर्वा रोजेज मीन्स फूलों की सेज क्वाइट कमफर्टेबल आल एंड संद्री मीन्स क्या निक भीना किसी भेदभाव के एन एपल आप डिसकार्ड मीन्स जगड़े की जड़ काज आप हो क्वेरल और अबब वर्ष्ट अनेस्ट एंड फ्रेंक लेर हाँ यह संटेंस जैसे हिंदी मोहाबर आता है न कि मोहाबरे का अर्थ लिखो और उसका संटेंस मी यूज लिखो हाँ ये कॉस्टन आता है भाई को सब्सक्राइब यूज दा फॉलिएंड इडियम सेंड प्रेजिस इन यूर लिखियो जैसे इद का चांद होना तो कैसे लिखते थे बहुत दिनों बात दिखाई देना राजन जैसे कि वो इद का चांद हो गया है ऐसे कुछ भी आप यूज करना तो ऐसे यहाँ पर आप संटेंस अपने आप ट्रेंट इस संटेंस का यूज यह मैंनों तैंट आर्थ आपको याद रहने की लेर है ओके थेंक्यूआ